नमस्कार दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो होगा भूगोल, और इसमें भाग दो हम डिस्कस करेंगे। थोड़ा सा गलत टाइप होगा तो यहाँ पर हम भाग भाग दो डिस्कस करेंगे, ठीक है दोस्तों। तो पहला भाग अपलोड कर दिया गया है और दोस्तों इसकी मैं प्लेलिस्ट भी आपको बना दूँगा ताकि आपको इसके वीडियोस जो है मैं जो है वेल मैनेज्ड मिल जाएँ, ताकि आपको उनको ढूँढने में दिक्कतें ना हो। तो दोस्तों भाग एक अगर आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वो देख सकते हैं। और आज हम डिस्कस करेंगे भाग दो। तो दोस्तों इसी साथ हमारे साथ बने रहिए और इसी तरह से भाग तीन, भाग चार और कंटिन्यू ये सीरीज जारी रहेगी ताकि आपको जो आने वाले एग्जाम है यूपी ट्रिपल एस सी के जितने भी एग्जाम होने वाले हैं सबका सिलेबस में जी एस तो आना ही आना रहता है, तो ये सारे एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा जी के सेशन। दोस्तों आज का जो पहला क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आ रहा है वह है पश्चिम बंगाल की सीमाएँ कितने देशों के साथ लगती हैं। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, और यहाँ पर मैं ऐसे ही क्वेश्चन कलेक्ट करता हूँ जो कई बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं। तो दोस्तों जो पश्चिम बंगाल की जो सीमाएँ हैं ये तीन देशों से तीन देशों के साथ लगती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर हमारा सही आंसर हो जाता है। तो जो पश्चिम बंगाल की सीमाएँ हैं ये तीन कौन-कौन से देशों के साथ लगती हैं, तो एक है बांग्लादेश, दूसरा है नेपाल, तीसरा है भूटान, तो इनके साथ मिलती हैं। नेक्स्ट दोस्तों हमारा क्वेश्चन यहाँ नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है यानी कि क्वेश्चन नंबर टू, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को कहते हैं, यानी कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को क्या कहते हैं। तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को कोरोमंडल कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर हमारा सही हो जाएगा। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग को कोरोमंडल तट कहते हैं, जबकि पश्चिम में केरल के तट को मालाबार तट कहते हैं। तो दोस्तों पश्चिम में जो केरल का तट है उसको मालाबार तट कहते हैं, और जो आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु के तटीय भूभाग हैं इसको कोरोमंडल तट कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, केरल के तट को क्या कहते हैं। तो देखिए अभी मैंने आपको बताया, तो जो केरल का तट होता है उसको हम क्या बोलते हैं, तो केरल के तट को हम बोलते हैं मालाबार तट, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पर सही हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, निम्न में से कौन सा राज्य सेवन, सेवन लिख गया है यहाँ पर, सेवन सिस्टर्स, सेवन सिस्टर्स के बारे में हम जानते होंगे, तो निम्न में से कौन सा राज्य सेवन सिस्टर्स का सदस्य है, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसमें जो सेवन सिस्टर का सदस्य राज्य है वह है त्रिपुरा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पर सही हो जाता है। तो दोस्तों पूर्वोत्तर भारत के सात प्रमुख राज्यों को सेवन सिस्टर्स भी कहा जाता है। तो सेवन सिस्टर किसे कहा जाता है, जो पूर्वोत्तर के सात प्रमुख राज्य हैं उनको सेवन सिस्टर्स भी कहा जाता है। और इन राज्यों के जो नाम हैं तो वो है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और असम। तो दोस्तों सात जो सिस्ट-, सिस्टर स्टेट्स हैं उनको को कौन कौन से हैं ये भी इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। तो वो है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय और असम। तो यहाँ पर त्रिपुरा आपका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन सही राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों जो ये जवाहर टनल है ये जम्मू और कश्मीर में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही हो जाएगा।
तो भारत की सड़क मार्ग की सुरंग जवाहर सुरंग थी, जो जम्मू और कश्मीर राज्य के बनिहाल दर्रे में स्थित है। बनिहाल दर्रे से होकर ही जम्मू श्रीनगर मार्ग गुजरता है, ठीक है। वर्तमान में रोहतांग सुरंग भारत की सबसे लंबी सुरंग है। दोस्तों अभी शायद भारत की कोई दूसरी लंबी सुरंग आ गई, ये अभी मैं अपडेट नहीं कर पाया हूँ, आपको अपडेट करके बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर हाँ, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यानी कि जो जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है, तो वो है जम्मू और कश्मीर, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है, निम्न भारतीय राज्यों में किस राज्य की कोई समुद्री सीमा नहीं है? तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपका आंसर सही हो जाएगा दो, यानी कि राजस्थान। देखिए गुजरात भी समुद्री सीमा से मिलता है, महाराष्ट्र में भी समुद्री सीमा है और गोवा तो समुद्री सीमा से अटैच ही है। तो दोस्तों जो गुजरात, गोवा और महाराष्ट्र राज्यों की सीमा समुद्र से मिलती है, जबकि राजस्थान की सीमा समुद्र से नहीं मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, सबरीमाला निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों जो सबरीमाला है ये केरल राज्य में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। तो सबरीमाला केरल के पथनामथिट्टा, कौन सा? पथनामथिट्टा जिले में अवस्थित है। तो ये किस जिले में? सबरीमाला जो है केरल में स्थित है और केरल के किस जिले में स्थित है? पथनामथिट्टा जिले में अवस्थित है। सबरीमाला अथप्पन देव के मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। तो सबरीमाला जो है ये किस किस देव के लिए प्रसिद्ध है? तो ये अथप्पन देव के मंदिर के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट हमारे यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट है, संघ राज्य क्षेत्र पुदुचेरी की सीमा किसके साथ नहीं लगती? तो दोस्तों जो संघ राज्य क्षेत्र पुदुचेरी है, यानी कि यूनियन टेरिटरी जो पुदुचेरी है, जिसे हम पौंडीचेरी कहते थे, तो इसकी जो सीमा है वो किस राज्य के साथ नहीं लगती? जो इसमें राज्य दिए गए हैं इनमें से कौन से राज्य के साथ इसकी सीमा अटैच नहीं है? ये आपका यहाँ पर क्वेश्चन निकल कर आ जाता है। तो आपका यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कर्नाटक, यानी कि ऑप्शन नंबर दो सही हो जाएगा। कर्नाटक के साथ नहीं लगती है इसकी सीमा, बाकी सबके साथ इसकी सीमा जो है वो लगती है, ठीक है। तो <clears throat> जो पुदुचेरी है ये केंद्र शासित प्रदेश की जो सीमा है इसके माहे क्षेत्र के द्वारा केरल से, पुदुचेरी एवं कराईकल क्षेत्र द्वारा तमिलनाडु से एवं यमन क्षेत्र के द्वारा आंध्र प्रदेश से लगी हुई है। अतः इसके किसी भी जिले की सीमा उसके किसी भी अन्य जिले की सीमा से नहीं लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है क्वेश्चन नंबर नाइन, नंदा देवी चोटी किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों जो नंदा देवी चोटी है काफ़ी फेमस चोटी है और ये उत्तराखंड में स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर सही हो जाता है। उत्तराखंड में ही नंदा देवी चोटी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है question number ten, Mount Everest पर चढ़ने वाली प्रथम छिन्न अंग वाली महिला कौन थी? तो दोस्तों माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली जो प्रथम छिन्न अंग वाली महिला थी वो थी अरुणिमा सिन्हा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर सही हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन है, कर्नाटक स्थित जोग प्रपात किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है। जो कर्नाटक स्थित जोग प्रपात है ये किस नदी पर स्थित है? तो ये जो है ये कावेरी नदी पर स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर सही हो जाता है। कर्नाटक स्थित जो जोग प्रपात है ये कावेरी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों जो झीलों का अध्ययन होता है इसको हम बोलते हैं लिम्नोलॉजी, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। तो झीलों का जो अध्ययन कहलाता है वो कहलाता है लिम्नोलॉजी। तो निम्नोलॉजी को, लिम्नोलॉजी को सरोविज्ञान भी कहा जाता है। इसके अंतर्गत झीलों, तालाबों, नदियों और नभभूमियों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन। तो यह निम्न, निम्न में विषम पद का पता लगाइए। इनमें से आपको विषम पद का पता लगाना है। तो विषम पद इसमें से कौन हो जाएगा? तो ये हो जाएगा बालसोन, यानी कि ऑप्शन नंबर तीन आपका सही हो जाएगा। देखिए डेल्टा, चाप झील एवं विसर्पण का संबंध मैदानी भाग से है, जबकि जो बालसोन है इसका संबंध मरुस्थलीय क्षेत्र से है, तो इसलिए यह है कि इसमें विषम पद हो जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्न में किस राज्य को यूनेस्को की विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया है? तो जो यूनेस्को की विश्व विरासत सूची है, तो जो निम्नलिखित यहाँ पर राज्य स्थान दिए गए हैं, तो उनमें से जो सुंदरबन नेशनल पार्क है इसको विश्व विरासत सूची में शामिल किया गया है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही हो जाता है। तो सुंदरबन नेशनल पार्क उन्नीस सौ सत्तासी को, कब? उन्नीस सौ सत्तासी को ये विश्व यूनेस्को की विश्व विरासत सूची के स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। इस सूची में केवलादेव राष्ट्रीय पार्क, कांजीरंगा राष्ट्रीय पार्क और मानस वन्यजीव अभयारण्य को उन्नीस सौ पचासी में तथा नंदा देवी राष्ट्रीय अभयारण्य को उन्नीस सौ अट्ठासी में सम्मिलित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जोजिला दर्रा जोड़ता है। तो जोजिला जिला, जोजिला दर्रा किसे जोड़ता है? तो जो जोजिला दर्रा है ये आपका श्रीनगर और लेह को जोड़ता है, यानी कि ऑप्शन नंबर चार आपका सही हो जाएगा। ठीक है, तो जम्मू और कश्मीर में अवस्थित जो जोजिला दर्रा है ये जम्मू और कश्मीर में स्थित है और ये श्रीनगर और लेह को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यानी कि क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कुल्लू घाटी किसके बीच स्थित है? तो ये जो कुल्लू घाटी है ये धौलाधार और पीर पंजाल के बीच स्थित है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर एक सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही हो जाएगा, धौलाधार और पीर पंजाब के बीच स्थित है। तो जो कुल्लू घाटी है को पृथ्वी पर देवताओं की घाटी की उपमा भी दी जाती है। यह धौलाधार और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है। कुल्लू घाटी हिमालय प्रदेश के, सॉरी, कुल्लू घाटी हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में ब्यास नदी के सहारे विस्तृत है। तो ये जो कुल्लू घाटी है ये हिमाचल प्रदेश में है और जो कुल्लू जिला है उसके, और जो कुल्लू जिले में जो ब्यास नदी है उसके सहारे ये अवस्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रा है? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुआ है। तो हिमाचल प्रदेश में जो दर्रा है वो है शिपकिला, यानी कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर आपका देखिए सिपकिल्स लिख गया है, आप इसको सिपकिला कर लीजिए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, सिपकिला। तो हिमाचल प्रदेश स्थित जो सिपकिला है यह एक प्रमुख पर्वतीय दर्रा है जो भारत चीन सीमा के पास अवस्थित है। भारत में सतलज नदी इसी दर्रे के सहारे प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, पाल घाट निम्न में से किस राज्यों को जोड़ता है? तो जो पाल घाट है ये केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही हो जाता है। पाल घाट केरल और तमिलनाडु को जोड़ने वाला एक प्रमुख दर्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, किस हिमालयी चोटी को सागर माथा भी कहते हैं? तो ये भी इंपॉर्टेंट है। तो जो सागर माथा कहते हैं तो वो कहते हैं माउंट एवरेस्ट को, यानी कि ऑप्शन नंबर एक आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। माउंट एवरेस्ट को सागर माथा भी कहते हैं। तो देखिए हिमालय पर्वत श्रृंखला की माउंट एवरेस्ट चोटी को नेपाल में सागर माथा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। 8848 मीटर, कितनी? 8848 मीटर की ऊंचाई वाली यह चोटी विश्व की सबसे ऊंची चोटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी कौन सी है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हिमालय की जो सबसे पूर्वी चोटी है वो है नमचा बरवा, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका चौथा यहाँ पर सही हो जाएगा। नमचा बरवा जो है ये हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है, ठीक है। अरुणाचल तिब्बत सीमा पर स्थित है, ठीक है। और इसकी जो कुल ऊंचाई है यह है सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर, सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर इसकी कुल जो ऊंचाई है। और ये हिमाचल की, हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी यही है, ठीक है। तो दोस्तों ये थे आज के भूगोल पार्ट टू के कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि पिछले एग्जाम्स में रिपीट हुए हैं। तो इसी तरह से ये भाग चलता रहेगा और आप जानते हैं कि स्टडी प्लान के अकॉर्डिंग हमारे सारे वीडियोस अपलोड किए जा रहे हैं। तो बस आप हमारे साथ बने रहिए और अपने दोस्तों के साथ, दोस्तों को इस भी इसमें जोड़ते रहिए ताकि वो भी हमारे इन वीडियोस को बेनिफिट ले सके। और दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करता हूं कि हमारे इन वीडियोस को दोस्तों के साथ शेयर भी करिए ताकि हमें भी थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं इसी सीरीज़ के नए वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए।